सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम दान का हिसाब पाठ के प्रश्न अभ्यास करेंगे। उसी क्रम में हमारा पहला प्रश्न है कि राजा किसी को दान क्यों नहीं देना चाहता था? उत्तर, राजा अपने शौक व सुख सुविधाओं के लिए राजकोष से हजारों रुपए खर्च करता था, परंतु दूसरों के लिए वह बेहद कंजूस था। उसे लगता था कि दान देने से उसका राजकोष खाली हो जाएगा, इसलिए वह दान नहीं देना चाहता था। प्रश्न दो लेंगे इसमें, राजा, राज दरबार के लोग मन ही मन राजा को बुरा कहते थे, लेकिन वे राजा का विरोध क्यों नहीं कर पाते थे? उत्तर हम लिखेंगे, वह राजा का विरोध इसलिए नहीं कर पाते थे क्योंकि उन्हें डर था कि कहीं क्रोध में राजा उन्हें दंड न दे दे। प्रश्न नंबर तीन लेंगे, राज्यसभा में सज्जन और विद्वान लोग क्यों नहीं जाते थे? इसका उत्तर, राज्यसभा में सज्जनों और विद्वानों का बिल्कुल भी आदर नहीं होता था, इसलिए वे वहाँ नहीं जाते थे। अगला प्रश्न लेंगे, संन्यासी ने सीधे सीधे शब्दों में भिक्षा क्यों नहीं मांगी? उत्तर, संन्यासी को यह पता था कि राजा बेहद कंजूस है तथा एक बार में वह इतनी बड़ी रकम देने के लिए राजी नहीं होगा, इसलिए उसने बड़ी बुद्धिमानी व चालाकी से इस प्रकार भिक्षा मांगी कि राजा को वह मामूली सी भिक्षा लगे। अगला प्रश्न लेंगे, राजा को संन्यासी के आगे गिड़गिड़ाने की जरूरत क्यों पड़ी? उत्तर, संन्यासी अपने भिक्षा के नियम के अनुसार भिक्षा लेता रहा, इस कारण राजकोष लगातार खाली होता जा रहा था। राजा को डर था कि कहीं सारा राजकोष ही खाली न हो जाए, इसलिए उसे संन्यासी के आगे गिड़गिड़ाने की आवश्यकता पड़ी। आप इन प्रश्नों को अच्छे से लिखेंगे और याद भी करेंगे, साथ ही काम करने के बाद अवश्य भेज देंगे। धन्यवाद।